कॉंग्रिस प्रदेशा धक्ष राहुल गांधी ने लोगसभा चुनाव को लेकर शुकुरवार को दो सभाओं को समबोधित किया राहुल गांधी ने तमिल्नाडु के कृष्णागिरी में जन्सभा को समबोधित करते वे केंदर और सयोगी संठनों पर निशाना साधा और कहा कि तमिल्नाडु पर नागपूर के लोगों का शासन नहीं होने देंगे वहीं दूसरी और साउथ मिशन में चुनाव प्रचार की कड़ी में सेलम में भी जन्सभा हुई यहां राहुल गांधी ने कहा कि इस बार का लोग सवचनाव दो नेतरतुएं को बीच है एक इतिहास संस्कृति के लिए सभी दल साथ करें काम और वहीं दूसरी और भाजपा चाहती है कि तमिल्नाडु को नागपूर से चलाया जाए और यह भी कहा कि करणा निधी का अपमान मतलब तमिल्नाडु का अपमान है कॉंग्रेस और डियम के साथ मिलकार एक साथ काम कर रहे हैं भाजपा को घोश्णा पत्रबंद कमरे में बनवाया गया यारोप लगाया कॉंग्रेस के ध्यक्षिर राहुल गांधी ने करश्णागिरी सेलम में राहुल ने जनसभा को संबोदित किया